Hello friends, welcome back to civil BUZZ 2.0 official YouTube channel. Friends, जैसा कि आप सभी को मैं सॉल्यूशन करा रहा था तेईस अक्टूबर से लेकर जो चार नवंबर तक की एग्जाम हुई थी उसका, तो तेईस अक्टूबर का करा के थोड़ा मतलब बिजी हो गया था, तो आज देखिए इकतीस अक्टूबर का मैं आज सॉल्यूशन कराऊंगा इस वीडियो में। इसमें देखिए जनरल जनरल इंजीनियरिंग से शुरू करते हैं। जनरल इंजीनियरिंग की जो सिविल का पोर्शन है उसको मैं आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। ये उस सीरीज़ का जो है डे एट है, काफ़ी लेट हो गई, उसके लिए क्षमा चाहूँगा आप सभी से। और इसके बाद मैं अभी सॉल्यूशन करा दे रहा हूँ सारा का। अभी इस वीडियो में एक से तीस क्वेश्चन तक करता हूँ सिविल सिविल में जो जनरल इंजीनियरिंग में जो सिविल का पोर्शन था उसका। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप आप हमारे Telegram group civil BUZZ 2.0 में ज्वाइन नहीं हुए तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल और सभी कोई क्वेश्चन में डिस्कशन हो, मतलब कोई क्वेश्चन में आपका आप, आपको डाउट रहता है तो इस देखिए ये इस ग्रुप में ज्वाइन होके यहाँ पे आपको ये सेक्शन दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे ये इस इस वाले बटन पे क्लिक करके आप इसका डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट हो तो वहाँ पे आप भेजिए, मैं उसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन। तो यहाँ पे देखिए पहला पहला नंबर का सवाल है देखिए जनरल इंजीनियरिंग में, which is the most accurate method to determine the average rainfall depth over an area. तो देखिए फ्रेंड तीन तीन मेथड होते हैं, आइसो हाइटल मेथड, थीसन पॉलीगन और एरिथमेटिक मेथड। तो इसमें से जो सबसे एक्यूरेट होता है वो आइसो हाइटल होता है। इसमें क्या करते हैं, सेम रेनफॉल का जो सेम सेम जो रेनफॉल डेप्थ होता है उसको उस पॉइंट को मिला मिला के बनाया जाता है और ये सबसे एक्यूरेट होता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। बोला है friend, in a cantilever beam the major reinforcement is provided. तो देखिए कैंटिलीवर बीम में जो रेन मतलब डिफ्लेक्शन होता है इसका कुछ इस प्रकार होता है, यानी कि कहीं ना कहीं टेंसाइल टेंसाइल जोन होता है वो एबव न्यूट्रल एक्सिस एग्जिट करता है। तो रेनफोर्समेंट भी हम लोग बताया आप सभी को कि मतलब टेंसाइल जोन में दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए एबव द न्यूट्रल एक्सिस, यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस ये बीच वाला है, इसके ऊपर दिया जाता है। बाकी अगर अदर बीम रहता, अगर सिंपली सपोर्टेड बीम रहता तो उसमें क्या होता है ना, ऐसा ऐसा डिफ्लेक्ट होता है, तो नीचे में आता है, इसलिए उसके उसमें बिलो द न्यूट्रल एक्सिस होता है। लेकिन अगर कैंटिलीवर बीम में बोला जाए तो एबव द न्यूट्रल एक्सिस होगा इसका आंसर। इसके बाद देखिए question number three, what is an offset in surveying. देखिए फ्रेंड ऑफसेट क्या होता है। ऑफसेट अगर देखिए अब जब सर्वेइंग वर्क करते हैं, चेन चेन लाइन मानना ये है, तो इसके ट्रांसवर्स डायरेक्शन में कुछ कुछ ऑब्जेक्ट का अगर आपको सर्वे करना होता है तो उसी को बोलते हैं ऑफसेट। तो यहाँ देखिए बोला गया है lateral distance of an object from a survey line. मान लिया जाए सर्वे लाइन इधर से गुजर रही है, मान लिया जाए ये पेड़ है, तो आपको मतलब दिखाना है कि कितने डिस्टेंस पे है, या फिर इस तरह का देखिए ऑफसेट बहुत तरह का होता है। परपेंडिकुलर ऑफसेट अगर ये चेन लाइन से 90 डिग्री पे तो परपेंडिकुलर ऑफसेट, अगर टेढ़ा है तो वो ऑब्लिक ऑफसेट हो जाएगा। इसमें भी और फिर होता है फ्रेंड कि लॉन्ग ऑफसेट या शॉर्ट शॉर्ट ऑफसेट। तो अगर 15 मीटर से उसका डिस्टेंस अगर ज़्यादा है तो वो लॉन्ग ऑफसेट में आएगा, अगर कम है तो शॉर्ट ऑफसेट में।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए बोला गया है a geological geologic formation which store water and is also capable of transmitting water through its pore at large rate is called. तो देखिए बोल रहा है कि ये वाटर को भी स्टोर कर सकता है और मतलब ट्रांसमिट भी कर सकता है अपने थ्रू। तो इस केस में आता है एक्वीफर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर देखिए बोला जाएगा कि वाटर तो स्टोर करता है लेकिन मतलब कोई मतलब थोड़ा सा भी पानी ट्रांसमिट नहीं करता है तो वो हो जाएगा एक्विक्लूड। और अगर बोला जाए कि वाटर तो स्टोर करता है लेकिन ट्रांसफ़र ट्रांसमिट करता है वाटर लेकिन बहुत ही मतलब कम मात्रा में, तो उसमें हो जाएगा एक्विटार्ड। और इसमें क्या है, एक्वीफ्यूज फ्यूज में क्या है, ना ही वाटर स्टोर करेगा और ना ही वाटर को ट्रांसमिट होने देगा। तो ये चार होते हैं, तो आप लोग इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट कुछ भी पूछे तो आप लोग ऐसे करके मार दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, देखिए बोला गया long column fail due to, तो लॉन्ग कॉलम जो होता है फ्रेंड वो बकलिंग से फेल होता है। अगर बोला जाए कि शॉर्ट कॉलम तो वो उसका हो जाता है क्रशिंग। अगर बोलता कि इंटरमीडिएट कॉलम तो mixed mode of crushing and buckling होता है। तो याद रखिएगा लॉन्ग कॉलम बोले बोला जाए तो देखिए लॉन्ग कॉलम जब भी होता है तो वो क्या होता है, अगर ऊपर से लोड लगाइए नीचे से लोड लगाइए तो बकल कर जाएगा, ज़्यादा लंबा है तो बकल कर जाएगा। अगर वो छोटा है, छोटा है तो अगर लोड लगाइए तो क्रश कर जाएगा, मतलब चूर चूर होने लगेगा। और अगर इंटरमीडिएट है तो उसमें कहीं ना कहीं बकलिंग भी आ जाएगा और कहीं ना कहीं क्रशिंग भी आ जाएगा। तो ऐसा करके याद करिएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है, बोला है express the pressure head of hundred metre of water as a liquid of specific gravity one point five. तो बोला गया फ्रेंड देखिए एक सौ मीटर पे कितना प्रेशर होगा, रो जी एच, आपको ये फॉर्मूला याद होगा। तो मान लिया जाए रो वाटर का एक होता है जी नाइन पॉइंट एट वन और एच दिया हुआ है सौ मीटर, तो यहाँ पे सौ इसके पुट कर दीजिएगा और इसको इक्वेट कर दीजिएगा। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी वन पॉइंट फाइव दिया तो इसका रो कितना हो जाएगा, one point five into rho water का हो जाएगा और इंटू जी हो जाएगा और इंटू एच। तो बोल रहा है कि इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग में इस एच का वैल्यू नहीं दिया हुआ है, इधर दिया हुआ है, ये दोनों इक्वल है। तो सिंपली सी बात है रो जी कट जाएगा इधर देखिए, और यहाँ पे वन पॉइंट फाइव इधर आ जाएगा तो सौ बटे वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। आप इसको डिवाइड कीजिएगा तो आपका sixty six point six seven निकल के आ जाएगा, आप कर लीजिएगा, आ जाएगा ये आसानी से। इसके बाद देखिए बोला गया है thickness of graduation on folding type of levelling staff. तो इसका जो, जो स्टाफ होता है फ्रेंड, इस स्टाफ में जो रीडिंग लिखा होता है ऐसे करके रीडिंग करके लिखा होता है चार पाँच ऐसे करके, तो उसका जो बोला है कि इसका थिकनेस कितना होता है तो इसका पाँच एम एम होता है। और आप लोग ऐसे मतलब लेवलिंग स्टाफ का जो लीस्ट काउंट होता है फ्रेंड वो भी पाँच एम एम होता है, तो इस तरह करके भी याद रख सकते हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या बोला है, as per national ambient air quality standard the concentration of P M ten in industrial area in a day must be less than. तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर सी। देखिए इस बार पी एम टेन का पूछा है फ्रेंड, नेक्स्ट बार कुछ अलग अलग मतलब कंपाउंड का पूछ ले। तो यहाँ पे देखिए एक लिस्ट है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा।
इसका लिस्ट जो है फ्रेंड बहुत बड़ा है, इसमें, इसमें एनुअल भी आता है और चौबीस आवर का भी आता है, मतलब डे, डेली का भी आता है और एनुअल का भी आता है। तो मैं यहाँ पे डेली का बता रहा हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में जो पूछा गया है, यहाँ पे देख सकते होंगे फ्रेंड क्वेश्चन में इन ए डे यानी कि एक दिन का बोला, यानी चौबीस आवर का। यहाँ पे अगर ईयरली पूछ जाता है उसका डाटा अलग होता है, याद रखिएगा। एनुअली पूछेगा तो उसका डाटा अलग होता है। मैं यहाँ पे जितना भी कंपाउंड है उसका चौबीस आवर यानी कि एक डे का बता रहा हूँ, तो आप लोग कम से कम डे का याद कर लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट बार क्या पता दूसरा कंपाउंड का सेम एक डे के लिए पूछ ले। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, अगर एस ओ टू रहेगा तो एस ओ टू रहेगा तो अस्सी माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। अगर N O two P M two ten था उसके जगह एन ओ टू रहता तो अस्सी इसका भी होता है। पी एम टेन का भी आप, आप लोगों ने देखा सौ माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। अगर उसी की जगह P M two point five रहता है तो sixty microgram per metre cube हो जाता है। और अगर ओजोन रहता, ओ थ्री रहता तो एक सौ अस्सी माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब हो जाएगा। अगर यहीं पे लीड रहता, पी बी रहता तो एक माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब हो जाता। और अगर अमोनिया रहता, एन एच थ्री रहता तो यहाँ पे चार सौ हो जाता। नेक्स्ट देखिए nine number question, as per Indian standard classification soil can be classified into how many group. तो जो फ्रेंड I S C S यानी इंडियन स्टैंडर्ड का जो क्लासिफिकेशन था उसमें अट्ठारह ग्रुप में बांटा गया था, तो राइट आंसर हो जाएगा अठारह। अगर इसी जगह पे यूनियन वाला पूछ लिया जाता है, union standard classification U S C S का, तो पंद्रह हो जाता, तीन घट जाता है उसमें फ्रेंड, पंद्रह मतलब I S C S में तीन एक्स्ट्रा जुड़ जाता है, तो इसलिए पंद्रह इसमें होगा, इसमें अठारह। नेक्स्ट देखते हैं question number ten, the acceptable limit of total hardness in water as per ministry of urban development India is. तो देखिए एक्सेप्टेबल पूछा है तो फ्रेंड दो सौ हो जाएगा, अगर यहीं पे परमिसिबल पूछता, परमिसिबल पूछता तो छः सौ हो जाता। इस तरह का बहुत सारा डेटा है फ्रेंड। एल्कलिनिटी का भी अगर एक्सेप्टेबल पूछता तो दो सौ होता और अगर परमिसिबल पूछता तो छः सौ होता। इस तरह का बहुत सारा मिलेगा फ्रेंड। कैल्शियम का मिलेगा पचहत्तर, एक्सेप्टेबल दो सौ, तो उसका पूरा डेटा है। तो यहाँ पे दिख रहा दिख रहा होगा फ्रेंड आप सभी को I S दस पाँच सौ दो हज़ार बारह। जब ये आपको I S खोलेंगे तो उसमें बहुत सारे का मिल जाएगा आपको एक्सेप्टेबल और परमिसिबल लिमिट। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एल्युमिनियम का है, अमोनिया का है, एनायनिक डिटर्जेंट का है, बेरियम का है, बोरोन का है, कैल्शियम का है। देखिए कैल्शियम यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा, पचहत्तर और दो सौ। मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख के बता रहा हूँ। क्लोराइड पूछ सकता है फ्रेंड दो सौ पचास और एक हज़ार। इसके बाद देखिए आपको फ्लोराइड पूछ सकता है वन और वन पॉइंट फाइव। अब फ्री रेसिडुअल क्लोरीन भी पूछ सकता है जीरो पॉइंट टू वन। ये है फ्रेंड एक्सेप्टेबल लिमिट, ये है परमिसिबल लिमिट, मतलब काउच फॉर रिजेक्शन है इधर। इसके बाद देखिए आयरन का जीरो पॉइंट थ्री है, नो रिलैक्सेशन है। इसके बाद देखिए आपको ये नाइट्रेट का पूछ लिया जाता है, पैंतालीस होता है एक्सेप्टेबल, परमिसिबल में कोई रिलैक्सेशन नहीं किया जाता है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे टोटल एलिजिबिलिटी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, मैंने अभी बताया था।
टोटल एल्किलिटी जो है दो सौ छः सौ और टोटल हार्डनेस भी दो सौ छः सौ होता है, जिंक पाँच और पंद्रह होता है। तो ये सब याद रखिएगा फ्रेंड। और अगर और भी आपको डेटा या, याद करना है तो आप I S दस पाँच सौ दो हज़ार बारह डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए eleven number question, the shear carrying capacity of a bolt in a double cover butt joint. Double cover butt joint है फ्रेंड, तो राइट आंसर हो जाएगा double the shear carrying capacity of a bolt in a lap joint. जब इसका फॉर्मूला निकालिएगा फ्रेंड तो दो गुना हो जाता है शियर कैपेसिटी का pi by four into D का स्क्वायर में, तो इसलिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि डबल कवर है तो डबल हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में स्ट्रेट कन्वर्जिंग स्ट्रीम लाइन डिनोट्स। तो देखिए स्ट्रेट कन्वर्जिंग, स्ट्रेट हो रहा है और कन्वर्ज कर रहा है एक जगह, तो कहीं ना कहीं वो टेंजेंशियली कन्वर्ज कर रहा है, तो कन्वेक्टिव टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसके बाद देखिए question number thirteen, as per I S चार सौ छप्पन दो हज़ार partial safety factor for dead load in limit state of collapse for dead load combination dead load plus live load. तो राइट आंसर होगा फ्रेंड वन पॉइंट फाइव। यहाँ पे देखिए सारा का कॉम्बिनेशन का क्या क्या फैक्टर होता है partial safety factor. I think आप सभी को दिख रहा होगा। देखिए एज पर I S चार सौ छप्पन दो हज़ार table eighteen value of partial safety factor for safety for loads. तो यहाँ पे देखिए load combination dead load plus live load है, तो इसमें लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में देखिए डेड लोड के लिए वन पॉइंट फाइव, लाइव लोड के लिए वन पॉइंट फाइव, और अगर यहीं पे डेड लोड या फिर dead load plus wind load या फिर dead load plus environment load होता तो यहाँ पे देखिए वन पॉइंट फाइव या फिर जीरो पॉइंट नाइन हो जाता। और अगर यहाँ पे देखिए लाइव लोड में इसमें कुछ नहीं होता है ही नहीं, तो और इसमें विंड लोड का जो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। और यहीं पे अगर लिमिट स्टेट ऑफ सर्विलिटी की सर्विसिबिलिटी की बात करें फिर तो ज़्यादातर में आपको वन ही देखने को मिलता है, कोई कुछ कुछ लाइव लोड का जैसे यहाँ पे जब, जब सारा कॉम्बिनेशन रहता है तो यहाँ पे जीरो पॉइंट एट हो जाता है, यहाँ पे दिख रहा होगा नीचे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ fourteen number, the discharge from a tube well generally varies between. तो देखिए ट्यूब वेल का जो डिस्चार्ज होता है ना वो लगभग पचास लीटर पर सेकंड के आसपास होता है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर डी पचास चालीस से पचास लीटर पर सेकंड। और यहीं पे अगर ओपन वेल बोल देता तो उसमें पाँच लीटर पर सेकंड होता है, तो याद रखिएगा उस आपको कभी ओपन वेल का पूछ लिया जाए तो मार दीजिएगा। इसका देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में the broad gauge length is used by the Indian railway is. तो ब्रॉड गेज का जो इंडियन रेलवे यूज करता है फिर वन सिक्स सेवन सिक्स करता है। इसके बाद यहाँ पे सारा का देख लेते हैं इसमें, तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड गेज और डिस्टेंस बिटवीन रेल, मतलब फ्रेंड जो ट्रेन का जो पटरी होता है उस यहाँ से समझिए गेज क्या होता है। इधर भी रेल बिछा होता है, उस जिस पे ट्रेन का पहिया चलता है फ्रेंड उसको रेल बोलते हैं, इधर भी लगा होता है। तो इन दोनों के बीच का जो इनर फेस का डिस्टेंस है उसी को बोलते हैं गेज। तो इसमें ब्रॉड गेज रहेगा फ्रेंड, इसमें बहुत सारे का तरह का गेज होता है अकॉर्डिंग टू विड्थ। तो ब्रॉड गेज का जो विड्थ होता है friend one point six seven six होता है। मीटर गेज का वन मीटर होता है, एकदम परफेक्टली वन होता है।
इसके बाद देखिए नैरो गेज का दो होता है फ्रेंड, जीरो पॉइंट आपको ये याद रखना है zero point seven six two, क्योंकि इंडिया में यही अप्लाई होता है। और इसमें भी अगर बहुत सारे फ्रेंड नैरो गेज में ही फीडर गेज आता है कि उसको उसमें zero point six one zero metre होता है इसका वैल्यू। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड गेज का पूछ लिया जाएगा तो friend one point four three five इस याद रखिएगा। स्टैंडर्ड गेज का आजकल थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछने लगा है, तो आप स्टैंडर्ड गेज का भी याद कर लें। यहाँ पे देखिए friend, the maximum bending moment on a simply supported beam loaded with UDL W its entire span, मतलब कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है फ्रेंड, एक्चुअली सिंपली सपोर्टेड होता है यहाँ पे एक तरह रोलर एक तरह हिंज होता है, लेकिन मैं सिंपली बना दे रहा हूँ। इसमें बोल रहा है यूडीएल लगा हुआ है डब्लू इंटेंसिटी का और यहाँ पे एल इसका डिस्टेंस है। तो इसमें जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होता है फ्रेंड, सीधे याद रख लिए आप लोग W L square by eight, calculate करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे याद रखिए। अगर यहीं पे अगर पॉइंट लोड बीच में रखा होता, कुछ यूडीएल नहीं रहता, तो डब्लू एल बाय फोर हो जाता है। ये सब याद रखिएगा फ्रेंड आप लोग। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखिए friend, a steep particle size distribution curve is obtained for, तो स्टीप पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो होता है फ्रेंड वो यूनिफॉर्म सॉइल के लिए होता है, याद रखिएगा इसको। इसके बाद देखिए friend, Indian standard take the modulus of elasticity of structure steel to be. तो फ्रेंड आप अगर जैसे ही आप लोग स्टील का कोड निकालिएगा तो सारा उसमें आपको पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज मिलेगा, तो उसमें कहीं ना कहीं आपको modulus of elasticity of structure steel का वैल्यू देखने को मिलेगा, जो कि होता है दो इंटू दस के पावर पाँच न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं question number nineteen, a wholly submerged body has its centre of gravity below the centre of buoyancy, the body is in. तो बोल रहा फ्रेंड सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो नीचे होगा, सी जी, सी जी नीचे होगा सेंटर ऑफ बायंसी के, सेंटर ऑफ बायंसी मतलब ऊपर होगा। तो सेंटर ऑफ बायंसी जब ऊपर होगा फ्रेंड तो स्टेबल का क-, मतलब ये केस बनता है। अगर यहीं पे सेंटर ऑफ बायंसी अगर सी जी के नीचे चला जाता है तो अनस्टेबल हो जाता है, और यहीं पे अगर दोनों एक ही पॉइंट पे लाई करता तो न्यूट्रल हो जाता। तो याद रखिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, aggregate particle size distribution follow which law. तो एग्रीगेट का जो डिस्ट्रीब्यूशन साइज जो होता है फ्रेंड वो फुलर्स लॉ पे बेस्ड होता है। फुलर्स लॉ में एक फॉर्मूला भी होता है फ्रेंड, कुछ ऐसा करके होता है, अ, अभी याद नहीं आ रहा है। इसमें जो फॉर्मूला होता है फ्रेंड देखिए, पी इज इक्वल टू होता है hundred into D small D by बड़का डी होता है ऐसे। तो इसमें होता क्या है फ्रेंड देखिए, देखिए यहाँ पे जो पी है वो, वो percentage by weight of matter finer than D है, ये, ये वाला डी के। और यहाँ पे देखिए ये जो मैक्स, ये जो बड़ा डी है, कैपिटल डी है, वो मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट है। इससे आप फुलर्स मैक्सिमम डेंसिटी मेथड भी बोलते हैं। तो कभी आपको अगर ऐसा फॉर्मूला दे दे सीधे कि कौन सा फॉर्मूला होता है तो आप लोग इसे याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty one, vitrified sewer pipes are used for. तो जो विट्रीफाइड सीवर पाइप होता है फ्रेंड वो शॉर्ट, शॉर्ट लेंथ मतलब छोटा लेंथ के लिए होता है और छोटा उसका डायमीटर भी छोटा होता है। ये बस ये याद रखिएगा, ये याद करने के लायक है। देखिए a sinking fund is, sinking fund जो होता है फ्रेंड वो हर साल कुछ, कुछ अमाउंट जो है बिल्डिंग का कुछ अमाउंट मतलब रखा जाता है ताकि अंतिम, हर साल रखा जाता है ताकि एक अंतिम जब आप उस, उसका जो स्ट्रक्चर का जो है लाइफ ख़त्म होने वाला है तो उसको री मतलब रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए उतना पैसा मिल जाए ताकि, तो यहीं पे इसका देखिए आंसर जो है सी है, a fund set aside to pay off loans. तो ये भी हो सकता है फ्रेंड इसका आंसर, तो आंसर सी राइट है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, ये पंद्रह K G oven dried coarse aggregate sample is subjected to an aggregate impact value test. After the test the weight of sample fraction passing the two point three six M M I S sieve is six point three K G. What is the aggregate impact value. तो देखिए फ्रेंड टोटल पंद्रह के जी टोटल है कोर्स एग्रीगेट का सैंपल और उसमें देखिए टू पॉइंट थ्री सिक्स से पास कराया तो सिक्स पॉइंट थ्री के जी मतलब पार हो गया। तो आप इसको सिक्स पॉइंट थ्री को जो है पंद्रह से डिवाइड कर दीजिए। तो आई थिंक आप लोग सिक्स पॉइंट थ्री को पंद्रह से डिवाइड कर दिए होंगे तो बयालीस परसेंट के आसपास आ गया होगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं question number twenty four, the effective length of column of length L and both end restrained is. देखिए बोल रहा है बोथ एंड फिक्स्ड है और ये एल है, तो आप सभी को पता है कि अगर <clears throat> इसमें बोला जाता है कि थियोरेटिकल वैल्यू तो जीरो पॉइंट फाइव एल हो जाता है, मतलब एल बाई टू हो जाता है, और अगर यहीं पे रिकमेंडेड वैल्यू बोला जाए तो zero point six five L हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद देखिए question number twenty five, the stripping time of props to be to beams spanning over six metre is. तो देखिए इस छः मीटर से ज़्यादा है तो वो इक्कीस डे हो जाता है बीम के लिए, और अगर छः मीटर से कम रहता है बीम के लिए ही तो चौदह डे हो जाता है। और इसी तरह से अगर यहाँ पे बीम के जगह स्लैब रहता और छः मतलब फोर पॉइंट फाइव मीटर से ज़्यादा रहता तो चौदह दिन हो जाता, और अगर फोर पॉइंट फाइव से कम रहता सात दिन हो जाता। इसका पूरा टेबल है फ्रेंड I S code में, देख लीजिए आप लोग एक बार। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हो फ्रेंड, एक तरफ लिखा हुआ है टाइप ऑफ फॉर्म वर्क और minimum period before striking form work. इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए फ्रेंड एक बार। और यही, यही डेटा से अगर, अगर स्ट्राइक, स्ट्राइकिंग फॉर्म वर्क का जो पीरियड पूछा जाता है तो इसी वैल्यू से पूछा जाएगा। अगर देखिए पहला ए में है vertical form work to column walls beam रहेगा तो सोलह से चौबीस घंटा होता है। Soffit form work to slab रहेगा तो थ्री डे होता है, अगर prop to be refixed immediately करना है तो। और अगर यहीं पे soffit form work to beam करना है तो सेवन डे। अगर प्रॉप्स टू स्लैब करना है स्पानिंग अप टू फोर पॉइंट फाइव है तो सेवन, और अगर ओवर है तो फोर्टीन। और अगर बीम में है या आर्चेज में है स्पानिंग अप टू सिक्स है तो फोर्टीन डेज, और spanning up over six metre है तो ट्वेंटी वन डेज। इसको याद कर लीजिएगा फ्रेंड आप सभी।
इसके बाद number question number twenty six है, what is the purpose of using vehicle component in paint manufacturing. तो पेंट मैन्युफैक्चरिंग में देखिए आप सभी को देखने को मिलेगा सबसे पहले बेस, जो कि ओपेक कोटिंग प्रोवाइड करता है और उसको मतलब स्ट्रेंथ देता है, सेफ्टी देता है। इसके बाद आपको मिलेगा व्हीकल, जितने भी ऑयल हैं एक्सेप्ट टर्पेंटाइन ऑयल उसको बोलते हैं व्हीकल, और टर्पेंटाइन ऑयल जो है वो सॉल्वेंट में आ जाएगा, यहाँ पे सॉल्वेंट इसके बाद आएगा, और फिर इसके बाद पिगमेंट आता है, ये सब आता है फ्रेंड। तो देखिए बोल रहा है कि उसमें व्हीकल कंपोनेंट का क्या मतलब पर्पस होता है, तो देखिए to spread the paint evenly, मतलब जो पेंट है उसको अच्छे से फैलाने के लिए, स्प्रेड करने के लिए होता है। तो right answer option number A हो जाएगा। इसके बाद देखिए question number twenty seven, what should be the penetrating power of a good timber preservatives. तो गुड टिम्बर प्रिजर्वेटिव जो होता है उसका पेनेट्रेटिंग पावर कितना होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा, ये याद करने वाला चीज़ है फ्रेंड, छः एम एम से पच्चीस एम एम तक होता है, इसको याद कर लीजिएगा आप लोग। इसके बाद देखिए question number twenty eight, how many days it take for rapid hardening cement to develop the same strength as that is expected of ordinary Portland cement at seven days. देखिए बोल रहा है कि जो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट यानी कि ओ पी सी जो होता है वो सात दिन में जितना स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर, कराता है वो उतना स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए रैपिड हार्डनिंग सीमेंट को कितना टाइम लगेगा। तो इसको याद कर लीजिए फिर आप लोग, तीन दिन लगता है रैपिड हार्डनिंग का, तीन दिन का स्ट्रेंथ जो होता है ओ पी सी का सेवन डे का स्ट्रेंथ के बराबर होता है, इसको याद करिएगा फ्रेंड, क्योंकि सिविल वाले तो सभी ये सब समझते हैं, लेकिन आप लोग जैसे रैपिड हार्डनिंग मतलब कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा हार्डनिंग पहले होगा तो तीन दिन याद रखिएगा फ्रेंड। इसके बाद देखिए question number twenty nine, for a symmetrical I section maximum shear stress occur at. देखिए फ्रेंड मैक्सिमम जो शियर स्ट्रेस है वो हमेशा सेंट्रॉइड यानी न्यूट्रल एक्सिस पे ही लाई करता है, एक्सेप्ट कुछ केसेस हैं जैसे कि आ, मतलब <clears throat> क्या बोल सकते हैं इसको, मतलब देखिए सेंट्रॉइड में तो बोल बोला तो सही है, लेकिन कुछ कुछ केस जैसे कि ट्रायंगल के केस में फ्रेंड इसका जैसे इसका सेंट्रॉइड होगा एच बाई थ्री पे, एच बाई थ्री पे, लेकिन इसका जो मैक्सिमम लाई करता है एच बाई टू पे लाई करता है, तो ऐसे कुछ ये एक एक्सेप्शन है, बाकी हर का सेंट्रॉइड पे ही लाई करता है, न्यूट्रल एक्सिस पे ही लाई करता है, तो याद रखिएगा आप लोग। इसके बाद देखिए फ्रेंड क्वेश्चन नंबर थर्टी बोला गया है वाइब्रेटरी रोलर जो है are suitable for compaction of. तो देखिए वाइब्रेटरी रोलर जो है कोहेसन लेस ग्रेनुलर ये सब, ये सब मतलब जो कोहेसन लेस हो, बालू जैसे बोल सकते हैं फ्रेंड, बालू या फिर एग्रीगेट, ये सब जो कोहेसन लेस सॉइल होता है उसके लिए होता है, यानी कि ग्रेनुलर सॉइल के लिए होता है। तो right answer option number A हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कहीं ना कहीं ये इलेक्ट्रिकल में आ गया है, तो नेक्स्ट वीडियो में इलेक्ट्रिकल का करा दूंगा। देखिए इलेक्ट्रिकल में ज़्यादा मुझे पता नहीं है तो बहुत सारे का मतलब मैं स्किप कर दूंगा, मतलब बस आंसर दिखा के, लेकिन जिसका मैं सॉल्यूशन जानूंगा उसको अच्छे से बताने की कोशिश करूंगा। इसके बाद मैकेन या तो मैकेनिकल भी करा सकता हूँ, मैकेनिकल थोड़ा अच्छा से बताऊंगा आप लोग को एक्सप्लेन करके। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।
बहुत वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, बाईस मिनट की हो गई है वीडियो। तो thank you for watching the video. Video को शेयर ज़रूर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती, जितना व्यूज आते हैं। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने देखा काफ़ी अच्छा मतलब आप लोगों ने शेयर किया, यानी कि और बहुत सारे स्टूडेंट देख रहे हैं वीडियो को और कमेंट कर रहे हैं कि नेक्स्ट पार्ट भी ज़रूर लाएँ। उसी के बेसिस पे ये वीडियो मैं लाया हूँ। नेक्स्ट वीडियो में इलेक्ट्रिकल करते हैं। चलिए तब तक के लिए थैंक यू।